ये बहुत ही कॉमन सा दिखने वाला क्वेश्चन है और कॉमन है भी, बट इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि एनालिसिस, कि भाई कैसे आप सिचुएशन को एनालाइज करते हो, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, इसलिए मैंने इसको सेलेक्ट किया है। AITS का क्वेश्चन है, ठीक है, और अगर exam में आए तो बहुत बढ़िया हो सकता है, है ना। तो अब इसमें देखना, नॉर्मली आप देखते ही पता कर देते हो अच्छा इस तरह के क्वेश्चंस तो हमने बहुत सारे किए हैं, बट येस ये थोड़ा डिफरेंट है, ठीक है। डिफरेंट क्या, अगर आपने सारे कॉन्सेप्ट्स देखे हुए हैं, समझ में रखा है, तो बहुत मुश्किल बिल्कुल भी नहीं आना है, ठीक है। फिर भी मैं एक बार अब इसको समझाता हूँ, और बॉस शेयर लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ठीक है। आपके कमेंट्स का कोई भी जवाब नहीं है बॉस, ठीक है। तो अब अगर हम लोग यहाँ से देखें तो ये अभी जैसे यहाँ से we not से चल रहा है, ये भी we not से चल रहा है, और इसमें कहा गया है लेंथ गिवन है, वो सारी चीज़ें इस बार आप कैलकुलेट करोगे। मैं पूरा जो सिचुएशन है वो एक बार समझा दूंगा कि भी हो क्या रहा है, कैसे हो रहा है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे देखो कि कोलिजन जो है वो परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन है, कहीं पे दिख जाएगा आपको कि दोनों को जो स्पीड दी है वो बताया, स्प्रिंग का मास जो है वो नेग्लिजिबल है, ठीक है। The body at the right collides with the wall totally elastically, ठीक है। तो जस्ट आफ्टर कोलिजन क्या दिखेगा आपको, तो जस्ट आफ्टर कोलिजन की अगर बात करें हम लोग, जस्ट आफ्टर कोलिजन, इस बात का ख्याल रखिएगा, जस्ट आफ्टर द कोलिजन, देखो जस्ट आफ्टर द कोलिजन यही सिचुएशन बनना है, ठीक है। तो इसमें अगर हम लोग लिख दें कि भाई जस्ट आफ्टर द कोलिजन ये स्प्रिंग है और स्प्रिंग नेचुरल लेंथ पे ही है, क्योंकि इनिशियली नेचुरल लेंथ था, तो जस्ट आफ्टर द कोलिजन कुछ भी ऐसा नहीं बदला कि स्प्रिंग का जो लेंथ है वो बदल जाए। लेकिन जस्ट आफ्टर कोलिजन अगर आप देखेंगे तो ये इधर we not से चल रहा है और ये बिल्कुल ऑपोजिट हो जाएगा। परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन है। परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होने का मतलब ये हुआ कि अगर फिक्स्ड वॉल से स्ट्राइक करता है तो वो सेम स्पीड से वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन बिल्कुल बराबर होना चाहिए वेलोसिटी ऑफ अप्रोच के, तो बिल्कुल we not से वापस चलना शुरू हो गया। अब आप ये सिचुएशन देखो, देखना ऐसा कुछ हुआ। तो अब अगर आप इसके बाद देखेंगे तो अब क्या होगा, ये कांटेक्ट लूज करेगा विद द वॉल, अभी कांटेक्ट में, इसके बाद दोनों एक दूसरे की तरफ विद द सेम वेलोसिटी, हाँ sorry same speed, direction opposite है, we can't say same velocity, बस यस सेम स्पीड से ये आ रहे हैं। अब देखो क्या दिखेगा आपको कि ये सेम स्पीड से आ रहे हैं, ठीक है भाई। एक ऐसा मौका भी आएगा जब दोनों रेस्ट पे आएगा और एक साथ रेस्ट पे आएगा, क्योंकि अब स्प्रिंग एक जैसा फोर्स दोनों पे अप्लाई कर रहा है, फोर्स वेरिएबल है, बट किसी भी एक मौके पे देखेंगे, किसी भी एक मोमेंट पे बात करेंगे तो दोनों एक दूसरे पे बराबर, स्प्रिंग जो है दोनों पे बराबर फोर्स ऑपोजिट डायरेक्शन में लगा रहा होगा। टाइम के साथ वो बदल रहा है, बट किसी भी एक मौके पे देखेंगे तो जितना इस एम पे फोर्स है एग्जैक्टली उतने ही मैग्नीट्यूड का फोर्स दूसरे एम पे, बट इन ऑपोजिट डायरेक्शन, ठीक है। अब देखना अगर ये एक्स चला तो ये भी एक्स चला होगा वॉल से, अगर ये एक्स चला तो दूसरा भी एक्स चला होगा वॉल से, और दोनों एक साथ रेस्ट पे आएगा, दोनों एक साथ रेस्ट पे आ जाएगा। ठीक है, तो the greatest compression of the spring during the motion अगर हमें पूछा गया है तो हम इस सिचुएशन का बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं। मल्टीपल आंसर है तो हमें सारे चेक करने चाहिए। ठीक है, तो अब आप लिख दोगे अच्छा अभी हमारे पास एनर्जी कंजर्व कराने के पूरे मौके हैं, तो आप अप्लाई कर दो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। तो जब आप कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगाएँगे तो हमारे पास जो इनिशियल एनर्जी है वो सिर्फ और सिर्फ काइनेटिक है, which is half m v square, m v naught square into 2, and it must be equal to half k x square, where x is the maximum compression. This is the greatest, this is the greatest compression. ठीक है, इसके बाद क्या होगा? अब देखो फिर से स्प्रिंग अभी मैक्सिमम कंप्रेशन पे स्प्रिंग है, फिर इसके बाद, इसके बाद दोनों भागना स्टार्ट करेगा, दोनों देखो भागना शुरू करेगा। ठीक है, भागने दो, भागने दो। जब दोनों अपने एक्सट्रीम पे पहुंचेगा, जब दोनों एक्सट्रीम पे पहुंचेगा तो इसी लाइन पे पहुंचेगा, देखना ये इस लाइन पे पहुंचेगा और ये बिल्कुल इस लाइन पे पहुंचेगा। तो just before striking the wall spring अपने नेचुरल लेंथ पे आया और जितनी स्पीड शुरू में दोनों के पास थी, क्योंकि टोटल मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व है बॉस यहाँ पे, तो जितनी मैकेनिकल एनर्जी पहले थी वो अब भी है, तो काइनेटिक एनर्जी ऐसा होगा। तो just before collision, this is just before collision, और इसी मौके पे ये स्ट्राइक करेगा। पहला शुरू में ये आफ्टर कोलिजन, देन, देन इसके बाद अगर मैं फिर से दिखाऊं तो ये क्या हो जाएगा, अब दोनों चल पड़ा, वापस हो जाएगा उसी स्पीड से, ये, ये, तो अब ये we not से तो चल ही रहा था, ये भी टकरा के we not से वापस हो गया। स्प्रिंग अपने नेचुरल लेंथ पे रह जाएगा, एक्स जीरो लिख सकते क्या, कंप्रेशन और एलोंगेशन कुछ भी नहीं है। ठीक है, अब ये दोनों भाई साथ साथ चल पड़ेंगे, अब दोबारा इसका कुछ भी नहीं होना, चलते रहेंगे। ठीक है, तो अगर आप यहाँ पे देखो, the right body hit the wall again when the spring is unstressed. बिल्कुल सही कह रहा है कि भाई एक बार फिर से वो वॉल को स्ट्राइक करता है और उस मौके पे करता है जब स्प्रिंग अनस्ट्रेस्ड होता है। पहली बार स्ट्राइक किया जब स्प्रिंग, स्प्रिंग में कोई भी एलोंगेशन नहीं था, दोबारा फिर से स्ट्राइक किया जब स्प्रिंग में कोई भी एलोंगेशन नहीं है। ठीक है, तो सेकंड भी बिल्कुल ठीक है। फर्स्ट आप कैलकुलेट कर लेंगे, वो बिल्कुल सही है। The change in the linear momentum of the system after all collision will be this much. तो भाई इनिशियल momentum अगर हम लोग लिखें, so simply it was Two m v naught. And अगर हम फाइनल momentum की बात करें तो simply it is minus two m v naught. तो चेंज इन momentum अगर लिखोगे, मैग्नीट्यूड लिखोगे, it would be four m v naught. ये जब सॉल्व करेंगे ये भी परफेक्ट आंसर मैच करेगा यहाँ पे, ठीक है। Finally both the bodies will have the same velocity, बस। तो आइडिया ये है, और ये आप अगर आप देखोगे तो जेई भी जो क्वेश्चन पूछती है वो आपके एनालिसिस, आपकी अंडरस्टैंडिंग सब्जेक्ट पे कितनी है, कॉन्सेप्ट एप्लीकेशन क्या है, उन सबों पे बात करते हैं, है ना। तो हमेशा इस तरह से सोचना शुरू करिए। फिजिक्स बहुत खूबसूरत है यार, है ना, बहुत सही चीज़ है फिजिक्स। आपके पास मौका है इसको एंजॉय करने का, ठीक है। आप इसको एक बार समझिए, फिर देखिए क्वेश्चन करना बहुत ईजी टास्क होगा बॉस, आप बहुत बेहतर कर पाएंगे अपनी तैयारी में, ठीक है। तो वापस आपसे मिलते हैं।